नमस्कार, मैं शिवेंद्र, live लगातार में आपका स्वागत है। झारखंड उच्च न्यायालय और विभिन्न न्यायालयों में आज किन मुद्दों पर सुनवाई हुई और क्या कुछ अहम फैसले लिए गए, इसके बारे में जानकारी देने के लिए हमारे साथ हमारे सहयोगी Vinit Bharadwaj मौजूद हैं। आइए उनसे जानते हैं क्या कुछ आज अहम रहा।
देखिए शिवेंद्र, आज सबसे महत्वपूर्ण मामला जो झारखंड हाईकोर्ट के समक्ष था वो नगर निगम से जुड़ा हुआ था। नगर निगम ने रांची के अपर बाज़ार और मोदी सेवा सदन, जो कि काफ़ी पुराना अस्पताल है, उसको डिमोलिश करने के लिए नोटिस जारी किया था और इस पर झारखंड हाईकोर्ट ने तब तक के लिए स्टे लगाया है जब तक कि उचित फोरम में उस नोटिस के खिलाफ अपील करने की व्यवस्था नहीं की जाती है। इसके साथ ही अदालत ने कड़ी नाराज़गी भी जाहिर की नगर निगम की कार्यशैली पर और पूछा कि नगर निगम ने जो नोटिस जारी किया है उसमें अदालत के आदेश का हवाला क्यों दिया गया है और नगर निगम को क्या झारखंड हाईकोर्ट के आदेश की बैसाखी की ज़रूरत है नोटिस जारी करने के लिए, जिस पर आज सुनवाई के दौरान नगर विकास विभाग के सचिव विनय चौबे भी खुद मौजूद थे। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से उन्होंने अदालत के समक्ष अपनी उपस्थिति दर्ज कराई और जो भी व्यवस्थाएँ की जा रही हैं जलाशयों के आसपास से अतिक्रमण हटाने के लिए, उन सारी चीज़ों के बारे में अवगत कराते हुए अदालत को यह भी उन्होंने आश्वस्त कराया कि अगली बार से नोटिस भेजे जाने के दौरान इन, इस बात का ख्याल रखा जाएगा कि अदालत के आदेश का किसी तरह से हवाला ना दिया जाए। झारखंड हाईकोर्ट ने ओरल ऑब्जर्वेशन के दौरान यह सुनवाई जब चल रही थी तो ओरल ऑब्जर्वेशन में यह कहा कि घर तोड़ने से पहले आप सभी तथ्यों को जांच लें, परख लें, उसके बाद ही किसी का घर आप तोड़ें या फिर तोड़ने की प्रक्रिया में जाएं। और दूसरा एक महत्वपूर्ण मामला आज रांची सिविल कोर्ट से जुड़ा हुआ था, जिसमें एसीबी की विशेष न्यायालय में बुधवार को रांची पुलिस के द्वारा एक अर्जी दी गई थी और उस अर्जी में दो दिन, तीन दिनों की रिमांड की मंजूरी मांगी गई थी। अदालत से यह अपील की गई थी कि तीन दिनों की रिमांड उन सारे अभियुक्तों को की दी जाए रांची पुलिस को जिन्होंने सरकार बिना गिराने की साजिश रची है पुलिस के मुताबिक और जिन पर यह आरोप है। अदालत ने इस मामले में सुनवाई की रांची पुलिस की अर्जी पर और दो दिनों की रिमांड की मंजूरी दी है। अब रांची पुलिस उन तीनों आरोपियों से दो दिनों तक पूछताछ करेगी और इस पूछताछ में हम उम्मीद कर सकते हैं कि कई अहम खुलासे भी हो सकते हैं और कई ऐसे नाम भी जुड़ सकते हैं जो इस पूरे षड्यंत्र में थे तो ज़रूर, लेकिन अब तक सीन में कहीं नहीं थे। जी।
तो ये थी कोर्ट कचहरी से जुड़ी आज की अहम खबरें। इन खबरों को आप लगातार डॉट इन पर भी पढ़ सकते हैं। जुड़े रहें live लगातार के साथ। नमस्कार।